नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel I T I technical Guruji में, और मेरा नाम है कमल जोशी। आज बात करेंगे हम डीसी जनित्र में होने वाली क्षतियों के बारे में। तो डीसी मशीन में हम क्या करते हैं, जितनी यांत्रिक ऊर्जा देते हैं, हम बात करते हैं जनरेटर की, जितनी उसमें यांत्रिक ऊर्जा देते हैं हमें उतनी वैद्युत ऊर्जा नहीं मिल पाती। तो कारण है कि उसमें कुछ ना कुछ लॉसेस हो रहे हैं। तो पहला लॉस है हमारा ताम्र क्षति, दूसरा लॉस है लौह क्षति यानी आयरन लॉस, तीसरा है यांत्रिक क्षति यानी मैकेनिकल लॉस। तो ताम्र क्षति के बारे में बात करेंगे, कॉपर लॉस। यह वैद्युत शक्ति की वह क्षति है जो आर्मेचर तथा फील्ड वाइंडिंग और इंटरपोल वाइंडिंग में होने वाली क्षति है और ऊष्मा के रूप में विद्युत ऊर्जा का व्यय हो जाता है। तो इसे निकालने के लिए हम H बराबर आई स्क्वायर आर फॉर्मूले से, से हम निकाल सकते हैं। आर्मेचर में होगी तो I A square R A और शंट फील्ड में होगी तो I S H, I S H square R S H, series field में होगी तो I S E square R S E और इंटरपोल में होगी तो I A square R I P. और हमारे ब्रश होते हैं, ब्रश भी कॉपर के बनाए जाते हैं, तो इसमें क्या होती है, जो हमने मेटल के बनाए जाते हैं कॉपर के, तो उसमें पॉइंट फाइव वोल्ट की क्षति होती है और ग्रेफाइट में एक वोल्ट की क्षति होती है। अब बात करेंगे हम लौह क्षति के बारे में। तो आर्मेचर तथा फील्ड कोर में होने वाली वैद्युत क्षति ही लौह क्षति कहलाती है। तो हिस्टेरिसिस क्षति के बारे में बात करेंगे। लौह आदि चुंबकीय पदार्थ के बार-बार चुंबकित तथा विचुंबकित यानी मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज होने के कारण वैद्युत शक्ति अनावश्यक रूप से व्यय होती है, तो इसे हम हिस्टेरिसिस क्षति कहते हैं। तो डब्ल्यू एच बराबर ईटा बी एम स्क्वायर में 1.6 एफ वी, तो ये फॉर्मूला है हिस्टेरिसिस लॉस निकालने का वॉट में। एडी करंट क्या होती है, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत के अनुसार चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान प्रत्येक चालक में विद्युत वाहक बल पैदा हो जाता है और इसके अनुरूप आर्मेचर कोर में भी विद्युत वाहक बल पैदा हो जाता है, जिसके कारण अनावश्यक रूप से वैद्युत शक्ति की खपत होती है, तो जिसके कारण एडी करंट लॉस हमारा होता है। तो डब्ल्यू ई बराबर क्या होता है, B M square F square T square. W E है एडी करंट क्षति वॉट में, बी एम है अधिकतम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व वेबर प्रति मीटर स्क्वायर में, और एफ है फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में यानी चुंबकीय परिवर्तनों की संख्या, और टी है लेमिनेशन की मोटाई। तो इसलिए हम लेमिनेशन कोर को पतला पतला करके बनाते हैं पॉइंट थ्री फाइव एम एम से पॉइंट फाइव एम एम तक। अब है यांत्रिक क्षति। तो आर्मेचर में वायु के घर्षण से, बीयरिंग के घर्षण में तथा ब्रशों के कम्यूटेटर के घर्षण से होने वाली क्षति हमारी यांत्रिक क्षति कहलाती है। तो डीसी जनरेटर में भी ये होने वाली क्षतियां तीन प्रकार की हैं, स्थिर क्षति, नियत क्षति और अस्थिर क्षति। तो इस प्रकार से हमारी डीसी जनरेटर में होने वाले लॉसेस ये निम्न प्रकार के हैं। आपको स्क्रीन पर फॉर्मूले भी दिख रहे होंगे सब, तो आप इसको वीडियो को रोक करके आप नोट कर सकते हैं। और उसके बाद हम बात करेंगे अब जो हमारा D C GENERATOR है, इसमें हम ओम मीटर तथा मैगर का उपयोग कैसे करेंगे? तो ओम मीटर के उपयोग की बात करते हैं। यह एक प्रतिरोध मापक यंत्र है। इसका उपयोग आर्मेचर वाइंडिंग तथा सीरीज फील्ड वाइंडिंग और shunt field winding, interpole winding आदि का प्रतिरोध नापने के लिए किया जाता है। और इस कार्य के लिए यंत्र में ओम के सौवें भाग तक सही सही प्रतिरोध क्या किया जा सकता है, मापने की व्यवस्था होती है ओम मीटर में। तो अब ओम मीटर ही क्यों प्रयोग में लिया जाता है? इसलिए लिया जाता है तथा आर्मेचर तथा कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्रतिरोध इतना कम होता है कि उसे साधारण मल्टीमीटर से नापा नहीं जा सकता, अतः सूक्ष्ममापी प्रकार का यंत्र आवश्यक होता है। तो यह ओम मीटर इसलिए प्रयोग किया जाता है। अब बात करेंगे मेगर की। यह एक अचालक प्रतिरोध मापक यंत्र है जिससे एक हस्तचलित जनरेटर होता है, जिसमें एक डायनामो टाइप जनरेटर होता है जिसे हम हाथ से घुमाते हैं और माप सकते हैं। तो आशा करते हैं आप लोगों के समझ में आया होगा। धन्यवाद। यूं ही बने रहे हमारे चैनल के साथ।